हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? तो दोस्तों आज की जो वैकेंसी है ये है M S A M S L group में। दोस्तों AMSL की फुल फॉर्म है दोस्तों अपोलो माइक्रो सिस्टम लिमिटेड में। बहुत बड़ा ग्रुप है दोस्तों, अ, इंडिया के साथ साथ ग्लोबल वाइड इसका नाम है। एरोस्पेस, ज़्यादातर एरोस्पेस में वर्क करता है। इसमें civil, mechanical, electrical, C S I T, E E, E C E eligibility है। ये डायरेक्टली फॉर्म भर सकते हैं, बट आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा तभी आप समझ में आ पाएगा कि कौन-कौन कहाँ भरे और किस किस में फ्रेशर एलिजिबल है। इसके लिए कोई एग्जाम नहीं होना है, कोई फीस नहीं लगनी है। आपकी सैलरी भी जो रहने वाली है वो स्टार्टिंग सैलरी रहने वाली है 34,000। देखिए आफ्टर लॉकडाउन क्या हुआ है कि आफ्टर लॉकडाउन के बाद सिचुएशन नॉर्मल होनी शुरू हुई है। अगर ओमिक्रॉन नहीं आया तो मैं आपको एक बात ब-, बिल्कुल बता देता हूँ कि जॉब बहुत ज़्यादा आने वाली है, vacancies भरपूर आने वाली है, क्योंकि कंपनियों के पास अच्छे बंदे नहीं हैं और अच्छे बंदों के पास अच्छे, अ, नौकरियाँ नहीं है। तो दोस्तों इस गैप को जल्दी से जल्दी हम और हमारी और आपकी मदद से आप ज़रूर इसको फुलफिल कर देंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक ही चीज़ बोलूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले फॉर डेली अपडेट के लिए, और अपने दोस्तों तक जरूर, अ, वीडियो को पहुँचा दे और अपने दोस्तों को बताए इस चैनल के बारे में कि यार ऐसा कुछ करके चैनल है जो आ, आपकी जॉब लगवा सकता है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। दोस्तों अपोलो माइक्रो सिस्टम को मैं बड़ा क्यों बोल रहा हूँ, उसका एक रीज़न है, क्योंकि एरोस्पेस, डिफेंस, डीआरडीओ और इसरो के लिए वर्क करता है। बहुत अच्छा दोस्तों ये जो है ये फोर्सेस के लिए, आर्म्ड फोर्सेस के लिए वर्क करता है। आपको पता ही है कि अगर कुछ भी छोटे से छोटा काम होता है तो अब सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल ये मदर ब्रांचेस वाले हर जगह एलिजिबल रहते ही हैं। अगर आप अंदाज़ा ही मान लीजिए, अगर किसी कोई एक कंपनी ही बननी है, कोई फैक्ट्री ही बननी है, मतलब वॉट एवर, तो उसमें सिविल वाले का भी काम है, सिविल इंजीनियर का भी काम है, उसमें मैकेनिकल का भी काम है एंड इलेक्ट्रिकल का। ये मदर ब्रांचेज है, ये स्टार्टिंग है ही है ही, मतलब ये तो चाहिए ही चाहिए। और मेंटेनेंस के लिए तो दोस्तों इसके मेन्यू में जैसे ही जाएंगे आपको इसके कैरियर्स में जाना होगा। आप इसके राइट हैंड साइड पे जैसे मेन्यू का आपको, आ, बटन दिखेगा तो आप इसके कैरियर सेक्शन में चले जाइएगा। दोस्तों इनका जो है वैकेंसी निकलती है करंट, उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, करंट openings में जाना है। ऑलरेडी मैंने जो आपको सबसे पहले वाला ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। एक और मैं तेरे को बता, मैं और एक बात आपको बता देता हूँ कि, आ, अपॉर्चुनिटी क्या होता है कि हमें ग्रैब करनी होती है। इसमें मैंने क्या लिखा है आप देखेंगे थंबनेल पे, 2021 से लेके 2017 वाले इसमें डायरेक्टली एलिजिबल है। तो आप अगर फ्रेशर हैं तब भी आप एलिजिबल है, आपके पास एक्सपीरियंस है 1-2 साल का तब भी आप एलिजिबल है। दोस्तों ये सबसे पहले वाली जो वैकेंसी है आप देखेंगे, ये इसका, इसका नाम है एम्बेडेड इंजीनियर। एम्बेडेड इंजीनियर की दोस्तों ये सॉफ्टवेयर, इनडायरेक्टली सॉफ्टवेयर वालों के लिए है, बट इसमें ऐसा कोई लिखा नहीं है। बी ई Btech और इक्विवेलेंट, अगर आपके पास 2 से 4 साल का है एक्सपीरियंस तो आप यहाँ सबमिट कर दें। बट यहाँ क्या है कि एक्सपीरियंस वाले इस वाले, अ, डेजिग्नेशन पे सबमिट करें। दूसरा है दोस्तों बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव।
दोस्तों ये जो इसमें आपको काम क्या करना होगा, इसमें बिजनेस को डेवलप करना होगा, मतलब जो कंपनी है कंपनी के क्लाइंट्स मेंटेन करने होंगे, या फिर आपको पूरी ट्रेनिंग दी जाएगी। इसमें कौन है, इसमें कौन कौन एलिजिबल है, आप कहीं से डिप्लोमा कर रखा है तो डिप्लोमा और कोई भी आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। आप इसमें इसमें डायरेक्टली लिखा है एक्सपीरियंस के लिए फ्रेशर और वन ईयर प्लस एक्सपीरियंस, इन्होंने डायरेक्टली लिख रखा है, ऐसा नहीं है कि कोई आपसे बोला जा रहा है एक्सपीरियंस, तो आप इसमें सभी सबमिट करें। सब सबमिट करने का ऑप्शन भी देखिए, जैसे ही आप कोई ऑप्शन खोलेंगे वो अप्लाई नाउ पे, तो दोस्तों एक मैं आपको करके भी दिखाऊंगा सबमिट। दूसरा है क्वालिटी इंजीनियर की, इसमें एनी ग्रेजुएट एक से दो साल तक तीन, तीन इन्होंने बंदे चाहिए, मेल्स चाहिए कुल। एक है परचेज एग्जीक्यूटिव, इसमें फ्रेशर हो, आपने डिप्लोमा कर रखा हो, इन्होंने बाइफर्केट कर दिया है मैकेनिकल, ईसीई और इलेक्ट्रिकल, तो इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन, मैकेनिकल एंड, तो इनमें से जो है आपके फ्रेशर है या आपको डिप्लोमा बीटेक दोनों है तब भी इसमें एलिजिबल है। चौथा है हार्डवेयर डिज़ाइन इंजीनियर, इसमें डिप्लोमा बीटेक एमई, इसमें दो प्लस एक्सपीरियंस चाहिए। प्रोडक्शन मैनेजर वाले में दोस्तों इसमें भी आपको कोई इन्होंने एक्सपीरियंस नहीं मांगा है तो आप इसमें भी सबमिट कर दें। एसएमएस लाइन इंजीनियर में दोस्तों इसमें फ्रेशर और डिप्लोमा या आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है, दोनों ही एलिजिबल है। और आपके पास डिप्लोमा या बीटेक हो, फ्रेशर हो तो और भी ज़्यादा अच्छा है। और ट्वेंटी फाइव पोजीशन है, मतलब एक दो नहीं है, ट्वेंटी फाइव पोजीशन है। ये सी एस आई टी, ये ई सी ई इलेक्ट्रॉनिक्स से है। C N C operation programmer one plus experience चाहिए। और क्वालिटी इंजीनियर मैकेनिकल वालों के लिए, फ्रेशर और डिप्लोमा वालों के लिए एलिजिबिलिटी है। और दोस्तों ये डिफेंस एरोस्पेस में ज़्यादा वर्क करती है, मतलब डिफेंस सेक्टर में ज़्यादा वर्क करती है, तो डिफेंस वालों के लिए और भी ज़्यादा प्रायोरिटी है। अगर आप जाना चाहते हैं, कुछ बंदे ऐसे होते हैं जिन्हें डिफेंस मतलब क्या होता है कि आपको बिल्कुल एमिशंस के साथ और इतना डी आर डी ओ वगैरह के साथ आपको घुलने मिलने का मौका मिलेगा अगर इसमें आपका हो जाता है। कोई भी एक वैकेंसी मैं फुल अप करके दिखा देता हूँ आपको। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप उसका पोर्टल ओपन होके आ जाएगा। तो इसका नेम, नेम, प्रेजेंट लोकेशन आपकी क्या है, ये, ये, ये जो स्टार मार्क होता है ये मैंडेटरी होता है। तो प्रेजेंट लोकेशन आपकी क्या है, contact number, email, total experience जो भी है आपका। टोटल एक्सपीरियंस में अगर फ्रेशर है तो फ्रेशर भर दीजिएगा, एक साल का है तो एक साल का जीरो से टू कर दीजिएगा, मंथ में अगर मंथ करना है तो मंथ कर दीजिएगा। रिज्यूम हेडलाइन, रिज्यूम हेडलाइन में दोस्तों लिखना है vacancy for the post of electrical engineer, mechanical engineer या फिर आप जोन से भी इंजीनियर है। फंक्शनल एरिया आपके कौन कौन से फंक्शनल एरिया है, मतलब आप किस किस एरिया में काम करेंगे। की स्किल्स भी अपनी लिख दीजिएगा। करंट इंडस्ट्री आपकी कौन सी है, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ स्टार मार्क नहीं है, नहीं भी हो तो कोई आपका ग्रेजुएशन है या डिप्लोमा है दोनों को मेंशन कर दीजिएगा। पोस्ट ग्रेजुएशन है या नहीं है। लेबल कंट्री, दोस्तों क्या होता है कि ये जो कंपनी है ये ग्लोबलाइज वर्क करती है, तो आपको कंट्री लिखनी है तो इंडिया मेंशन कर दीजिएगा। सेलेक्ट जॉब टू अप्लाई, तो जो भी आपको जॉब में अप्लाई करना है उसमें आप यहाँ क्लिक करके और अपना सीवी अपलोड कर दीजिएगा। एक और चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा, बहुत बंदों को कन्फ्यूज़न है कि अच्छा सीवी कैसे बनाएं। दोस्तों आपको टाइम ख़त्म हो गया है, शायद मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सीवी के लिए ही ला रहा हूँ, तो कोशिश करूँगा कि मैं जल्दी से जल्दी ला जाऊँ, क्योंकि उसके एडिटिंग में बहुत टाइम लगता है। जॉब का अपडेट तो क्या होता है कि मैं ईजिली दे दूँ, बट वहाँ क्या है आपको पॉइंट रुक के भी बताना होता है, वीडियो भी एक घंटे की जा रही है, तो उसके एडिटिंग में भी और अपलोड में भी टाइम लगता है, इस वजह से मैं उसके लिए टाइम नहीं निकाल पा रहा हूँ। बट कोशिश है कि नेक्स्ट वीडियो आपके सीवी से रिलेटेड ही आए, जिसमें आपका टॉप का क्लास का सीवी हो। तो चलिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।